वहीं उत्तर प्रदेश में दिसंबर में नगर निकाय चुनाव हो सकते हैं, लेकिन उससे पहले ही राजनीतिक दलों ने रणनीतियां बनानी शुरू कर दी है। इसी कड़ी में Pilibhit जनपद में निकाय चुनाव के लिए दावेदारी को लेकर पोस्टर वॉर शुरू हो चुका है। पोस्टर लगाकर राजनेता दावेदारी जता रहे हैं। समाजसेवी और सराफा व्यापारी शैली अग्रवाल का कहना है कि अगर पार्टी उन्हें टिकट देती है तो निकाय चुनाव जरूर लड़ेंगी। बता दें कि शैली अग्रवाल गन्ना विकास एवं चीनी मिल राज्य मंत्री संजय सिंह गंगवार की बेहद करीबी भी मानी जाती।
इस समय हम शैली अग्रवाल जी के पास मौजूद हैं, जो कि वैश्य समाज से जो है ताल्लुक़ रखते हैं। वहीं उत्तर प्रदेश उद्योग व्यापार प्रतिनिधि मंडल के जिला महामंत्री भी हैं, सर्राफा एसोसिएशन के जिला के महामंत्री भी हैं और वहीं और समाज सेवी भी हैं। शैली जी, जिस तरीके से आप सर्राफा एसोसिएशन के महामंत्री हैं, समाज सेवी भी हैं और आपके बैनर पोस्टर भी तमाम सड़कों पर लगे हुए हैं, बैनर होर्डिंग्स लगे हुए हैं, तो क्या कुछ कहना चाहते हैं? क्या राजनीतिक में आने का कोई विचार है, क्या है?
देखिए, आप मेरे पास आए हैं तो आप भी कहीं ना कहीं कुछ सोच के समझ के ही मेरे पास आए होंगे।
हम्म।
और रहा राजनीतिक बात, तो मैं व्यापारियों की राजनीति तो नहीं करता हूँ, लेकिन व्यापारियों की सेवा ज़रूर करता हूँ। शायद आपकी व्यापारियों में अगर चर्चा मेरे प्रति हुई होगी तो वो भाव एक आपको दिख गया होगा। और बाकी मैं अपने व्यापारियों की मांग को लेके, अपनी टीम की मांग को लेके अपना आवेदन मैंने पार्टी में दिया है। उस आवेदन को अगर पार्टी स्वीकार करती है तो मैं अपने व्यापारियों की सेवा के लिए पालिका चुनाव में उतरूंगा और जनता की सेवा में लगूंगा।
जिस तरीके से आप उनके होल्डिंग्स बैनर लगे हुए हैं, आप समाज सेवी भी हैं, सर्राफा एसोसिएशन के जिला महामंत्री भी हैं और तमाम एक चौराहा भी जो है आपका उत्तर प्रदेश उद्योग व्यापार मंडल का जो है बनाया गया है Pilibhit शहर में, तो किस तरीके की राजनीति आप करेंगे? जिस तरीके से आप बीजेपी की अगर बात करें, बीजेपी से आप दावेदारी ताल ठोक रहे हैं, बीजेपी की काफ़ी लंबी लिस्ट है, तो क्या लगता है कि बीजेपी आप पर भरोसा जताएगी और आपको टिकट देगी और आपको आगे काम करने का मौका मिलेगा?
देखिए, काम करने की बात तो रही और बीजेपी से ताल ठोकने की बात रही, तो शायद हमारे बुज़ुर्ग भी, वैश्य समाज जितना भी है, वो आस्था अपनी जो भी रखता है वो भारतीय जनता पार्टी में ही रखता है। शुरू से हम लोगों का रहा है, व्यापारियों की ही पार्टी है। और बाकी रही, आपने कहा एक चौराहा हमने बनवाया, तो देखिए, अगर समस्या हम है तो समाधान भी हम है। शहर हमारा है, हमें ही उसको समझना है, हमें ही उसको चमकाना है। जब पूर्व जिलाधिकारी थे, उन्होंने इस बात को रखा था, तो शायद व्यापार मंडल ने वर्चस्व अपना दिखाया और बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। और हिस्सा लेने के बाद उस व्यापार मंडल के तिराहे को हमने बनाया, जो आज शहर की शान बना हुआ है। जब भी Pilibhit को इंटर होता है तो उस चौराहे को देखते हुए अच्छा लगता होगा उसे। और एक सबसे बड़ी बात यह है कि आप और चौराहे देख लें, और चौराहों में अंधेरा होता है, लेकिन मेरे व्यापार मंडल के चौराहे पे आपने देखा होगा लाइट जलती रहती है। उसकी मुख्य वजह सिर्फ इतनी है कि मेरे व्यापार मंडल के जो भी पदाधिकारी सदस्य हैं वो रात को दो बजे भी अगर Pilibhit में एंटर होंगे और लाइट नहीं जल रही होगी तो वह बिजली विभाग के एक्शियन को फ़ोन करके बोलेंगे एक्शियन साहब लाइट नहीं जल रही। यही एक वजह होती है कि अगर हमने सुधार किया है तो समाज सुधरेगा, शहर सुधरेगा, साफ सुथरा नज़र आएगा। बहुत से प्रोजेक्ट होते हैं, बहुत से दिमाग में बातें होती हैं, वो सब चीज़ें निकल के आएंगी।
अब जिस तरीके से बात की जा रही है, अगर पार्टी आप पर आप भरोसा जताती है और आपको टिकट देती है, अगर इस कंडीशन में अगर आपको टिकट नहीं मिलता तब उस कंडीशन में आप क्या करते हैं?
कुछ नहीं, मैं कल भी सेवा करता था, आज भी सेवा करता हूँ, कल भी करूँगा, कोई बात नहीं। पार्टी मुझ पर भरोसा जताती है तो भी मुझे सेवा करनी है, और पार्टी मुझ पर भरोसा नहीं भी जताती है तो भी मुझे सेवा करनी है।
अब जिस तरीके से जनपद की बात किया, जनपद में इस समय महामहिम राज्यपाल जी का, आनंदीबेन जी का जो है दौरा है, इस समय दौरे पे वो हैं, आपकी आज जो है उनसे मुलाकात हुई, क्या कुछ बात हुई इस बात को लेके, कोई चर्चा हुई?
मेरा एक बहुत अच्छा अनुभव रहा और महामहिम राज्यपाल जी से मेरी मुलाकात हुई। आपके चैनल के माध्यम से मैं धन्यवाद देना चाहता हूं कि उन्होंने मुझे समय दिया, इसके लिए मैं उनका बहुत आभारी हूं।
अच्छा, जिस तरीके आप व्यापारी नेता भी हैं, समाज सेवी भी हैं, तो व्यापारियों के हित के लिए क्या कुछ काम करेंगे Pilibhit नगर पालिका में अगर आप जीतने के बाद?
देखिए, यहाँ सबसे ज़्यादा समस्या दो हैं, एक पार्किंग की और एक शौचालय की। शायद आप भी अवगत हैं इससे। तो मेरी प्रायोरिटी रहेगी सर्वप्रथम मैं शौचालय को यहाँ देखूं, जो शौचालय बंद पड़े हैं उन्हें कारगर कराऊं, जो शौचालयों का निर्माण होना है उसमें जगह तलाश करके शौचालय बनवाऊं और पार्किंग के लिए कोई व्यवस्था करूं। ये सबसे पहला मेरा प्रथम काम रहेगा। और चूँकि व्यापारी नेता हूँ या व्यापारी मंडल से जुड़ा हुआ हूँ, व्यापार मंडल से, तो सर्वप्रथम व्यापारियों की एक मीटिंग बुलाकर उनकी समस्याएं सब नोट कर कर उसका समाधान करने का धीरे-धीरे काम करूँगा।
ये थे शैली अग्रवाल जी। जिस तरीके हमारी इनसे बात हुई, इनका साफ तौर से कहना है पार्टी अगर भरोसा जताती है और टिकट देती है तो हम ज़रूर समाज के हित के लिए, व्यापारियों के हित के लिए काम करेंगे। वहीं आपको बता दें, जो संजय सिंह गंगवार हैं, राज्य मंत्री हैं, गन्ना विकास एवं चीनी मिल के राज्य मंत्री हैं, उनके ये बेहद करीबी माने जाते हैं। तो कहीं ना कहीं उम्मीद जताई जा रही है कि पार्टी इन पर अपना भरोसा जताए और इनको टिकट दे। जिस तरीके टिकट मिलता है और जीतने के बाद ये समाज के लिए, हित के लिए और व्यापारियों के हित के लिए काम।